हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? I hope you all are doing really really well. मेरा नाम है ca vipul dhall। मैं आप लोगों का मेंटर, एक दोस्त, एक फैमिली मेंबर हूं, या कह लीजिए एक बड़ा भाई हूं। इसलिए ये वीडियो बना रहा हूं ताकि आप लोगों को समझा सकूं the importance of maintaining a regularity in life. आप लोगों को पता होगा दोस्तों दैट हम एक रिविजनरी batch स्टार्ट कर रहे हैं for June 22 aspirants of CA foundation exam, और इसके रिगार्डिंग मैंने अपनी वीडियो के अंदर बोला भी था कि मैं आपको इंपॉर्टेंस समझाऊंगा ऑफ मेंटेनिंग रेगुलरिटी, और उसी का कॉन्टिन्यूएशन में मैं ये वीडियो बना रहा हूं, तो ध्यान से सुनिएगा। दोस्तों, कई दफा मैंने ऐसा देखा है, और अब आप ट्रस्ट कर सकते हैं मेरे को इस चीज पर कि स्टूडेंट्स क्या करते हैं सर, live classes इनिशियली देखना शुरू करते हैं, 1 2 5 क्लासेस में लाइव आते हैं, और उसके बाद धीरे-धीरे क्योंकि रिकॉर्डेड बैकअप अवेलेबल होता है तो उनको ये लगता है कि चलो एक दिन की क्लास मिस कर देता हूं, क्या हो गया, मेरा कोई बर्थडे पार्टी कोई फंक्शन आ रहा है, अगले दिन देख लूंगा, क्लास से पहले, सर के क्लास से पहले रिकॉर्डेड वाली क्लास देख लूंगा। और ये आप मेरे साथ 100% क्लास इस टाइम पर एग्री करेगी कि दैट अगले दिन क्या होता है सर, कोई नई चीज बिल्डअप हो जाती है और उस दिन की क्लास भी हमारी रह जाती है। अब हुआ क्या, 2 दिन की पेंडेंसी आ चुकी है, सर 2 क्लासेस आगे चल रहे हैं, हम 2 क्लासेस पीछे चल रहे हैं। थर्ड डे हम अपने आप को प्रॉमिस कर कर सुबह उठते हैं कि आज तो वो 2 क्लासेस खत्म कर ही दूंगा और तीसरी क्लास से पक्का सर को लाइव मिलूंगा, आज तो पक्का live क्लास में जाना ही जाना है। और उस दिन भी ऐसा कुछ हो जाता है कि हम फिर से उन तीनों क्लासेस को नहीं देख पाते हैं। और अब पेंडेंसी कितनी आ चुकी है, 3 क्लासेस की। और ये 3 क्लासेस कितना टाइम अकाउंट फॉर करती हैं, अप्रोक्सीमेटली 6 टू 7 आवर्स, अगर 2 घंटे की क्लास लूं एक बेसिक एक ca foundation की क्लास को देखते हुए। और दोस्तों इसके बाद क्या होता है, इसके बाद आता है डीमोटिवेशन। क्यों? क्योंकि अब हम सर को लगाएंगे 1.5x के ऊपर सर की वीडियोस को और देखना शुरू करेंगे और फटाफट से निकालने की कोशिश करेंगे, और उसके बाद होमवर्क तो होगा नहीं क्योंकि अब फोर्थ क्लास में लाइव जाना है सर के साथ। और फाइनली होगा क्या सर, इसके अंदर एक फीलिंग डेवलप हो जाएगी कि मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा, क्योंकि 1.5x पर समझ कहां से आएगा, मेरे डाउट्स रह रहे हैं, मैं डाउट्स कैसे पूछूं, मैंने होमवर्क ही नहीं किया, मुझे खुद पर कॉन्फिडेंस ही बिल्ड नहीं हुआ। ये हमारे साथ दोस्तों हुआ हो चाहे ना हुआ हो, लेकिन देखो 90% स्टूडेंट जिन लोगों ने live classes को उस टाइम पर इग्नोर किया जब हम लाइव कंडक्ट कर रहे थे ca foundation की क्लासेस, आप सभी लोग ये जानते हैं कहीं ना कहीं आप भी इस विजन, इस कहते हैं ना एक विशियस सर्कल में फंसे हैं। तो दोस्तों प्लीज ध्यान से सुनिए, importance of coming regularly live. देखिए दोस्तों, मैं अपनी जिंदगी में से रोज 2 घंटे निकालकर आप लोगों के revision batch में आऊंगा और 2 घंटे सेट टाइम है कि मैं आप लोगों से मिलूंगा ही मिलूंगा। मतलब कुछ भी हो जाए, even if there is a birthday party, even if there is any other commitment, even if I have any meeting, even if I have to go anywhere else, I would be there every day with you live Monday to Saturday from 3 to 5.
मुझे एक बात बताइए, even after qualifying, having a big social circle, having a, a big, uh, क्या कहते हैं corporate circle and having so much of work going on, if I can manage to allocate 2 hours of my day regularly to you guys, why can't you do that? आप लोगों को तो अभी सिर्फ पढ़ाई करनी है और हार्डली शायद घर का थोड़ा कुछ काम आ जाता होगा, मम्मी पापा ने बोल दिया बेटा यहाँ से कुछ ला दे, बेटा वहां से कुछ ला दे, या बाहर का कुछ काम आ गया, तो क्यों आप नहीं रेगुलरली आ सकते? और ये आप सभी की स्टोरी है कि एक क्लास, दो क्लास, तीन क्लास छोड़ने के बाद अपना कॉन्फिडेंस भी छोड़ देते हो। इन live classes के जरिए अपनी रेगुलरिटी बनाने की कोशिश करो। देखो अभी तुम लोगों को बहुत मेंटरिंग की जरूरत है। शायद तुम्हें लगता होगा सर हम बहुत एक्सेल कर गए लाइफ में, हमने ट्वेल्थ क्लास में 90, 95, 100% तक सिक्योर कर लिया, हमसे तो बेहतर कोई है ही नहीं इस टाइम पे। लगता होगा ये फीलिंग ऑफ ओवर कॉन्फिडेंस आती होगी, लेकिन अभी बहुत कुछ सीखने की जरूरत है और उसका पहला स्टेप है रेगुलरिटी सीखना। रेगुलरली live classes में आना शुरू करो, मेरे साथ कनेक्ट बनाना शुरू करो। धीरे धीरे करते करते आपको ये चीजें समझ में आएंगी कि कैसे अपनी चीजों को प्रायोरिटाइज करना है, कैसे अपने स्केड्यूल को प्रॉपरली टाइम मैनेज करना है। अगर हम एक छोटी सी कमिटमेंट को ही नहीं रख सकते कि सर हमने रोज लाइव आना है और 3 से 5 आपके साथ बैठना ही बैठना है और रिविजनरी क्लासेस के अंदर 100% कोर्स की रिवीजन करनी ही करनी है, तो सर हम बाकी चीजों के अंदर सोच कर देखिए दोस्तों, आपको भी लगेगा बाकी चीजों के अंदर सर हम कैसे रेगुलरिटी मेंटेन करेंगे लाइफ में। सारी चीजें तो ऐसे हमारे हिसाब से चलने नहीं वाली ना। और अगर मान लो कोई फिजिकल क्लास होती है, अभी तो चलो डिजिटल क्लास है because of the Covid situation, अगर एक दिन नहीं जाते तो वहां तो कोई रिकॉर्डिंग नहीं अवेलेबल होती। तो क्यों खुद को इतना कमजोर बनाते हो कि सर कुछ हो गया, आज मेरा मूड ऑफ है सर मैं क्लास नहीं देख सकता, आज तो सर मेरा मन ही नहीं कर रहा, आज तो मुझे बहुत नींद आ रही है, आज तो मेरा बड़ा सिर दर्द है। अरे ऐसी बातें क्यों करते हो? धीरे धीरे खुद को रेगुलर बनाना शुरू करो। टाइम लगेगा, धीरे धीरे पहले एक हफ्ते में शायद बहुत तकलीफ होगी, लेकिन सोच कर देखो अगर एक बार इसके ऊपर तुमने जीत हासिल कर ली तो लाइफ लॉन्ग के लिए, लाइफ लॉन्ग के लिए दोस्तों आप लोगों के पास एक इतना इंपॉर्टेंट गिफ्ट होगा रेगुलरिटी का कि सर आपकी रूटीन मेंटेन्ड है कि 3 से 5 मिलना है तो मिलना ही मिलना है सर को। बात समझ में आई? और ये तो वो टाइम है जिस टाइम पर आपको सबसे ज्यादा एक्टिव रहना चाहिए। पूछो क्यों? क्योंकि सर हमारा पेपर भी तो 2 से 5 में ही होने वाला है और 2 से 5 के पेपर में अगर इस टाइम स्लॉट में हम सो रहे हैं तो कहीं ना कहीं हम अपने माइंड को ट्रेन कर रहे हैं, कहीं ना कहीं अगर हम इस टाइम में खुद को लिवरेज दे रहे हैं तो अपने माइंड को ट्रेन कर रहे हैं कि भाई जैसा तेरे को करना हो वैसा कर लियो, रैदर देन ट्रेनिंग इट कि तेरे को वैसा ही करना पड़ेगा जो मैं बोलूंगा। बात समझ में आ गई? तो एक रेगुलरिटी मेंटेन करो। हाँ, और एक चीज बोलना चाहूंगा आप लोगों को before I end this video, कि दोस्तों हो सकता है शायद आप में से कुछ ऐसे बच्चे हों जो तीन से पांच में नहीं आ सकते because of any other class going on, because of any other personal commitment which is way beyond and way important than this class, and I totally understand that. I am with you on that. Don't feel कि सर मैं नहीं आ सकता तो मैं क्या करूं. Don't feel bad about it. I know your story too because I have connected with you. दोस्तों अगर आप नहीं आ सकते तीन से पांच लाइव, तो खुद को एक अल्टीमेटम दे दो कि सर मैं रोज सुबह छह से आठ, आठ से दस, दस से बारह, जो टाइम आपको सूट करता है, जो आपको सूट करता है उस टाइम पर मैं ये अकाउंट्स की रिविजनरी बैच की क्लास देखूंगा ही देखूंगा। अब उसमें बेशक मेरा सिर दर्द है या कोई घर पे आ गया या कोई बर्थडे पार्टी है या कोई भी रीजन हो एक्स वाई जी, मुझे खुद को ट्रेन करना है दैट कि सर मेरे को एक्सटर्नल एनवायरनमेंट से फर्क नहीं पड़ता। All that matters to me right now is my CA foundation exams. I am going to watch the videos regularly. मैं लाइव नहीं आ सकता लेकिन मैं रेगुलर हूं। बात समझ में आई? बहुत फर्क है दोनों चीजों में। एक लाइव आना कि चलो आप एक लाइव मेरे साथ देख रहे हो, बट रेगुलर रहना that is also very good. अगर आप लाइव नहीं आ पा रहे हो, don't feel bad about it. ये वीडियोस का बैकअप मैं आपको दूंगा, लेकिन मैंने आपको जैसा पहले भी बोला, ये जरूर जीरो कॉस्ट पर अवेलेबल है लेकिन वर्थलेस नहीं है। बात समझ में आ गई है? तो प्लीज रेगुलर रहिए, लाइव आ सकते हैं, there is nothing like that. अगर नहीं आ सकते हैं, अपना स्केड्यूल बनाओ कि रात को देखना है, सुबह देखना है, दिन में देखना है, जब आपको अच्छा लगे तब देखो। This revisionary batch starts from 16th of May and it will go on till 16th of June, the estimated date of completion. I wish you all the very best. Stay motivated. This is the time to work very hard. Forget about anything else that is going on right now. This is the time to work very hard and clear your CA Foundation exams in first attempt. Accounts में 90 प्लस मैं आप लोगों के लिए एम कर रहा हूं, तो भाई तुम लोग सोच लो मेरी एक्सपेक्टेशंस तुम लोगों से कितनी है, 90 प्लस की, और उसी हिसाब की मेहनत करूंगा तुम लोगों के साथ, उसी शिद्दत से, उसी जील से क्लास में आकर बैठना कि सर 90 प्लस के लिए एम करेंगे। और जो वो स्टार परफॉर्मर वाली लिस्ट थी वहां पर सबसे टॉप में हमारा नाम दिखेगा। एम यही होना चाहिए। बात समझ में आई? मैंने हमेशा यही बोला है, एम कभी छोटा मत करना। जब एम बड़ा करोगे ना, तो अगर कभी नहीं भी, अगर चूक भी गए एम को अचीव करने में, तो इतने ऊपर लेवल पर हो गए कि तुम्हें बाकी लगेगा कि चलो ठीक है, वेल एंड गुड, अगर नहीं भी टॉप पर भी नहीं है तो दूसरे तीसरे पोजीशन पर तो आया। बट अगर एम ही इतना है कि सिर्फ 40 मार्क्स आ जाएं, सर ये छोड़ जाऊं वो छोड़ जाऊं, तो दोस्त अगर एम ही 40 का है तो खुद सोच लो तुमने एम ही यहां का कर रखा है यहां की बजाय, तो फिर तो दोस्त हम कैसे यहां पहुंचने का सोच सकते हैं? अगर हमारा सोच ही नहीं जा रही तो हम कैसे पहुंचेंगे? तो wish you all the very best. The live classes start from sixteenth of May.
God bless you all. Keep working hard, stay regular, stay motivated. I am I am going to be with you every day from 16th of May. So you can connect with me anytime, feel free. iWision के टेलीग्राम ग्रुप के ऊपर आप ज्वाइन कर सकते हैं और आप मेरे को मैसेज कर सकते हैं अपना doubt. All the very best to you all. Thank you so much.